पच्चिस माई को जीन्द के खटकट टोल प्लाजा पर सर्व समाज और भारतिय किसान यूनियन द्वारापूर गवर्नर सत्यपाल मलिक और लगातार एक महीने से जंतर मंतर पर बैटे खिलाडियों को सम्मानित किया जाएगा और खिलाडियों के समर्थन में महारैली की भारतिय किसान यूनियन चडूनी के जिलादेक संजू गुंदियाना ने पत्रकारों को जानकारी देते हुए बताया कि आज देश में कानून दो प्रकार के हो गए हैं गरीब और आम आदमी के लिए कानून अलग और सत्ता में बैटे बाहु बलियों के लिए कानून अलग आज पूरा देश खिलाडियों के समर्थन में परदर्शन कर रहा है लेकिन केंद्र सिरकार आँख बंद कर बैठी है अखिर्शन में परदर्र में परदर्र सव्रानिक कर तुमक्र बारदर्र। होती है लेकिन ब्रिज बुसर जिन के लिए एफ आई यार करवाने के लिए भी पीडिसों को उधरने पर बैटना पड़ा और सुप्रीम कोड से आदे सुवेद्व हाई पाई यार दर्ग हुई है उसके बाद आज तक भी तकरीबन एक महीने से जंतर मंतर पर पूरे देश के खिलाडी समाजिक संस्ताई बैटनी हैं लेकिन गिरफतारी नहीं हुई हम कहना चाहिए देश के परदान मंतरिते राष्टपती से कि एक देश है तो कानूर समी के लिए एक होना चाहिए अब तो खिलाडियों ने भी कहती है मुनार्को टेस्ट के लिए भी त्यार है उसका उन्होंने कहा कि 25 मई को जीन्द के खटकर टोल प्लाजा पर सर समाज और भारतिय किसान यूनियन द्वारा पूर्व गुवर्नर सत्यपाल मलिक और लगातार एक महीने से जंतर मंतर पर बैटे खिलाडियों को सम्मानित किया जाएगा और खिलाडियों के समर्थन में महारै कि जाएगी मूरो रिपोर्ट नवदेश टाइम्स